Welcome to Pratap classes. दोस्तों, Pratap classes के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम पार्ट नंबर तीन लेकर आए हैं, जिसमें आपको डेली खनिज संसाधन से रिलेटेड NCERT बुक का सोल्यूशन कराया जाता है। तो आप अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को एक बार subscribe कर लीजिए और Bell icon दबाइए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए। इससे पहले हमने भारत के प्रमुख प्रकृति और उसके क्षेत्र के बारे में जाना, उसकी खनिज में भारत के अंदर जितनी भी खनिज पट्टियां हैं उनके बारे में जाना पूरी डिटेल से। तो आज हम उनके भारत के प्रमुख खनिजों के आंकड़ों के बारे में पूरी डिटेल से जानकारी प्राप्त करेंगे, ताकि हमारे एग्जाम में से यहाँ से एक या दो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो बात करते हैं भारत में खनिजों के उत्पादन में भंडारण से संबंधित आंकड़े इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस द्वारा प्रकाशित इंडियन मिनरल ईयर बुक में जारी किए जाते हैं। तो अब आपको याद रखना है कि खनिज से रिलेटेड जो भी आंकड़ा है वो किस में प्रकाशित किया जाता है, इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस द्वारा प्रकाशित इंडियन मिनरल ईयर बुक में जारी किए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है। भारत में लगभग पिचानवे खनिजों का उत्पादन होता है, जिनका विवेचन निम्न प्रकार के, यानी पिचानवे प्रकार के खनिजों का उत्पादन होता है भारत के अंदर, जो कि हम इस प्रकार बात करते हैं। देखिए खनिज है, यहाँ पे संख्या है, एक नंबर पर है ईंधन खनिज की संख्या चार है, चार प्रकार के हैं। और धात्विक खनिज की बात करें तो दस प्रकार के हैं, और अधात्विक खनिज की बात करें तो तेईस प्रकार के हैं, और अन्य खनिज की बात करें तो अट्ठावन प्रकार के। कुल कितने भारत के अंदर उत्पादन होते हैं, पिचानवे प्रकार के जो है उत्पादन खनिज के किए जाते हैं। आगे बात करेंगे वर्ष 2019-20 के दौरान खनिज उत्पादन ईंधन और परमाणु खनिजों को छोड़कर, ईंधन और परमाणु खनिजों को छोड़कर 2019-20 का कुल मूल्य की बात करें तो एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का अनुमान है, जो वर्ष 2018-19 की तुलना में लगभग तीन प्रतिशत की कमी को प्रदर्शित करता है। यानी जो 2019-20 की रिपोर्ट है उसके तहत क्या है, एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया है खनिज उत्पादन का। लेकिन 2018-19 की तुलना में बात करें तो तीन परसेंट की कमी आई है 2019-20 के अंदर। आगे बात करते हैं वर्ष 2019-20 के दौरान धात्विक खनिजों के लिए अनुमानित मूल्य की बात करें तो साठ हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ या कुल मूल्य की बात करें यानी उनचास पॉइंट इक्कीस प्रतिशत जो है धात्विक खनिजों के अनुमानित मूल्य लगाया गया है 2019-20 के दौरान। ये आंकड़ा पूछा जा सकता है मिलान जिले से संबंधित। जो विद्यार्थी सेंटर की तैयारी करें तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो विद्यार्थी बैंक की तैयारी कर रहे हैं या SSC की तैयारी कर रहे हैं या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। गैर धात्विक खनिजों सहित गौण खनिजों का मूल्य बासठ हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ रुपए है या कुल मूल्य की बात करें यानी पचास पॉइंट सेवेंटी नाइन परसेंट जो है गैर धात्विक खनिजों और गौण खनिजों का मूल्य है बासठ हज़ार सात सौ छियासठ परसेंट।
आगे बात करेंगे हम खनिज और उनके मूल्य की। तो धात्विक खनिज की बात करें, जो भी मैंने बताया था 2019-20 की रिपोर्ट है ये, साठ हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए है। और अधात्विक खनिज व गौण खनिज की बात करें तो बासठ हज़ार सात सौ छियासठ करोड़ रुपए जो है अनुमानित लगाया गया है। आगे बात करेंगे I M Y B 2017 के अनुसार ये एक रिपोर्ट जारी करता है। वर्ष 2017-18 में अपतटीय क्षेत्र तथा उनतीस राज्यों तथा संघ शासित प्रदेशों में खनिज उत्पादन किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। I M B Y I M Y B 2017 के अनुसार वर्ष 2017-18 में अपतटीय क्षेत्र जो है और उनतीस राज्य हैं तथा संघ शासित प्रदेशों में खनिज उत्पादन किया जाता है। यहाँ पे 28 राज्य आएंगे, 28 राज्य और संघ शासित प्रदेशों में खनिज उत्पादन किया जाता है। मूल्य की दृष्टि से शीर्ष खनिज उत्पादन क्षेत्र की बात करें, 2017-18 की रिपोर्ट है हमारे पास, जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है। खनिज उत्पादन क्षेत्र और कुल मूल्य में प्रतिशत हिस्सा है। राजस्थान की बात करें तो बीस पॉइंट पच्चीस प्रतिशत है। उड़ीसा की बात करें तो सत्रह पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो नौ पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत और छत्तीसगढ़ की बात करें आठ पॉइंट अस्सी परसेंट हिस्सा है कुल मूल्य में छत्तीसगढ़ का। और कर्नाटक की बात करें तो सात पॉइंट तिरासी प्रतिशत हिस्सा है इस कुल मूल्य का। मूल्य की दृष्टि से शीर्ष स्थान पर है राजस्थान, जो कि बीस पॉइंट पच्चीस परसेंट कुल मूल्य का हिस्सा रखता है। आगे हम बात करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन पक्का पूछा जा सकता है। तो राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण नीति 2016 के बारे में बात करेंगे। उनतीस जून 2016 को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा खनिज राष्ट्रीय राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण नीति को स्वीकृति प्रदान की गई थी। अब सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण नीति N M P E N M E P को स्वीकृति कब दी गई थी? तो चौबीस उनतीस जून 2016 को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा दी गई थी। ये आपको याद रखना है। इस नीति का प्रमुख उद्देश्य क्या था? निजी क्षेत्र की भागीदारी बढ़ाकर देश में अन्वेषण गतिविधियों को तेज करना है। आगे बात करें, देश में खनन की चुनौतियों के समाधान तथा वैज्ञानिक और तकनीकी अनुसंधान के लिए सरकार का वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थाओं, विश्वविद्यालयों तथा उद्योगों की समन्वित भागीदारी से एक स्वायत्त गैर लाभकारी संस्था की स्थापना का प्रस्ताव इस नीति द्वारा जो है किया गया था। यह संस्थान national centre for mineral targeting के नाम से जाना जाएगा। आकर्षक राजस्व साझेदारी मॉडल के माध्यम से उत्खनन में निजी निवेश को आमंत्रित करने के लिए प्रावधान किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे खनिज की उपलब्धता। सामान्यतः खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। किसी भी खनिज में अन्य अवयवों तथा तत्वों के मिश्रण या संचयन हेतु अयस्क शब्द का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं अयस्क की परिभाषा का, जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है राजस्थान पुलिस के अंदर, वीडियो मेंस एग्जाम के अंदर। तो अयस्क उन सेलों को कहते हैं जिनमें ये खनिज अथवा कोई धातु आदि महत्वपूर्ण तत्व हो। ऐसे किन्हें कहा जाता है जिनमें क्या है, खनिज यानी अथवा कोई धातु आदि महत्वपूर्ण तत्व हो। अयस्कों को खनन कर, करके बाहर लाया जाता है। अयस्क को क्या है, खनन करके उसे बाहर लाया जाता है, फिर उसका, फिर इनका शुद्धिकरण करके महत्वपूर्ण तत्व प्राप्त किया जाता है। आगे बात करें, खनन का आर्थिक महत्व तभी है जब अयस्क में खनिजों का संचयन पर्याप्त मात्रा में होगा, तभी जो है संभव हो पाएगा। खनिजों के खनन की सुविधा इनके निर्माण व संरचना पर निर्भर है। खनन सुविधा इसके मूल्य को निर्धारित करती है, अतः हमारे लिए मुख्य सेल समूहों को समझना अत्यंत आवश्यक है जिनमें ये खनिज पाए जाते हैं। तो कल हम बात करेंगे लोहा खनिज के बारे में, पूरी डिटेल से मैं आपको बताऊंगा कि लोहा खनिज कितने प्रकार के होते हैं और उनके प्रकारों का एक एक मैं स्पेशल वीडियो लेकर आऊँगा, ताकि आप नोट्स बनाना चाहे तो भी बना सकते हैं और रिवीजन तो आपका हो ही हो रहा है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को एक बार subscribe कर लीजिए ताकि आपको डेली इस प्रकार की N C R T, N C E R T book का ज्योग्राफी से संबंधित छठी से बारहवीं तक की बुक का पूरा सोल्यूशन आपको दिया जाएगा। इसके बाद हम जो भी टॉपिक हमारा होगा बुक का या कृषि से संबंधित या अलग टॉपिक हम लेंगे, तो पहले हम खनिज को जो है पूरी वीडियो के माध्यम से कंप्लीट कर लेते हैं ताकि यहाँ से हमारा एग्जाम में से क्वेश्चन एक भी बाहर न जाए। तो Jai Hind Jai Bharat दोस्तों।